सो हेलो पार्टी, स्वागत आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। एंड यहाँ पे हम आपके लेके आए एक नई वीडियो, ठीक है, और जो कि रहने वाली है इस प्रकार से कि use of multimedia in teaching English, ठीक है, M U L T I M E D I, यानी Multimedia का उपयोग करना किसमें, इंग्लिश के शिक्षण में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और ये शायद लास्ट वीडियो है, ठीक है, और बाकी तो ऑलरेडी जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेक्चर्स थे वो अपलोड हो चुके हैं, ठीक है, तो इसको देख लेना आप एक बार अच्छे से। तो देखो Multimedia क्या है, आपको ना इसका कंजेस्टेड मटेरियल है ये, ठीक है, उतना ज़्यादा आपको लेंदी नहीं देखने को मिलेगा, बस सिंपली आपको इतना सा करके आना है क्योंकि ट्वेल्व मार्क्स के आने के अंदर इसके चांसेस हैं, ठीक है। तो अपन देखते हैं यहाँ पे क्या होता है Multimedia, ठीक है। तो Multimedia की बात करें, it refers to the use of computer and its associated tools in an integrated way to present, display text, graphics, videos, animation, sound etcetera. यानी अपन क्या करते हैं, Multimedia एक ऐसी टेक्निक होती है, ठीक है, जिसमें अपन Computer का यूज़ करते हैं और उसके साथ जो भी एसोसिएटेड टूल्स होते हैं, ठीक है। अब Computer का अकेले यूज़ थोड़ी ना होता, और भी बहुत सारी चीज़ों का उपयोग होता है, स्पीकर होते हैं, ठीक है, वाइट बोर्ड्स होते हैं, या और भी कोई बड़ी सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, डिस्प्ले होती है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट हो गया, सीपीयू हो गया, इंटरनेट हो गया, इन सारी चीज़ों का उपयोग होता है। तो वही आ गया एसोसिएटेड टूल्स का यूज़ करना किसके लिए, एक इंटीग्रेटेड तरीके से, यानी सबको मिलाकर। और अपन क्या करते हैं, प्रेजेंट करते हैं या डिस्प्ले करते हैं क्या, text, graphics, videos, animation, sound etcetera, इसी को अपन क्या कहते हैं, Multimedia. समझ आई कि अपन Computer का यूज़ करेंगे और उसके साथ एसोसिएटेड टूल्स का, किस लिए, जो भी अपना कंटेंट है या टेक्स्ट है, वीडियोग्राफी या सॉरी वीडियोस हैं, एनिमेशंस हैं, साउंड्स हैं, उनको दिखाने के लिए, डिस्प्ले करने के लिए, ठीक है। अब देखो नैन्सी जो थे एक, ठीक है, नैन्सी कासेबाउम, नैन्सी कासेबाउम ने कहा था कि there can be infinite uses of a computer. उसने कहा कि बहुत सारे जो हैं वो इनफाइनाइट, अनंत, यानी अनंत यूजेस हैं किसके, किसके, Computer के, लेकिन न्यू एज टेक्नोलॉजी मतलब प्लस न्यू एज टेक्नोलॉजी के भी, लेकिन बट if teacher जो है वो अगर are not able to bring it into the classroom and make it work then it fails. मतलब उसने कहा कि जितने मर्जी यूज़ हो जाएं, समझ आई, जितने मर्जी यूज़ हो, हो जाएं इसके, किसके, Computer के यूज़ के, बट अगर टीचर जो है उसको Classroom तक नहीं ला सकता है Computer को, कहने का मतलब है कि इंटीग्रेट नहीं कर सकता है टीचिंग लर्निंग में, तो समझ लो ये सारे यूजेस जो है वो फेल हैं। समझ आई, ये किसने कहा था, नैन्सी कासेबाउम ने। बस इसको रट लेना और इसको कर लेना क्योंकि डेफिनेशन चेंज नहीं होती, तो ये आप थोड़ा लिखोगे तो थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव बन जाएगा। अब क्या हुआ कि जैसे जैसे अपना क्या हुआ, जैसे जैसे मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज का ट्रेंड चेंज हो रहा है, पहले इंग्लिश आपको तो पता ही है कैसी होती थी, ठीक है। अब अपन देखते हैं कि इंग्लिश का ना टोटली क्या हो गया है, टोटली क्या हो गया है, एकदम से नए तरीके से चलती है ना, आप सबको पता है, यानी नई नई चीज़ें सीखने को मिली हैं, नया जो है उसका दौर जो है वो बड़ा बढ़ चुका है। तो इसी के सामने क्या हुआ कि टीचर के सामने भी नए नए चैलेंजेस आ गए।
अब अपने टीचर को भी तो न्यू तरीके से ही पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। और बहुत सारी नीड्स होती हैं बच्चों की, अकॉर्डिंग टू द नीड्स होती हैं, बच्चों के स्टाइल जो है लर्निंग के वो अलग अलग होते हैं। तो इससे क्या होगा कि टीचर के सामने ना बहुत सारी परेशानियाँ खड़ी होगी, है ना, और उसकी ड्यूटीज़ भी बढ़ गई। Thus the use of multimedia technology helps teacher to tackle these challenges and impart his or her duties and making teaching and learning of language more effective and interactive. यानी ये जो सारी परेशानियाँ या चैलेंजेस थे ना, इनको इनको टैकल करने में टैकल करने में किसने हेल्प करी? यूज़ ऑफ Multimedia. समझ आया? यूज़ ऑफ Multimedia, ठीक है। और इससे क्या होता है कि जो टीचर होता है ना, वो अच्छे तरीके से जो भी उसकी ड्यूटीज़ हैं या जो भी टीचिंग है, ठीक है, वो जब करता है तो एकदम अफेक्टिव एंड इंटरेक्टिव तरीके से कर सकता है। समझ आई? तो यही लिखा हुआ है इसमें। उसके बाद डेवलपमेंट ऑफ इंटरनेट, जैसे जैसे इंटरनेट की डेवलपमेंट हुई, ठीक है, और हाइपर मीडिया जो कि इंटीग्रेट कर सकते हैं, क्या video, audio, online streaming, graphic, interactive content, virtual world, तो एक साथ जो है वो कर सकते हैं। इन्होंने क्या कर दिया कि जो लर्निंग की डेफिनेशन थी ना, उसको ही रीडिफाइन कर दिया। पहले क्या होता था हमारा वही ट्रेडिशनल Classroom के अंदर टीचिंग, इन्होंने बोला कि नहीं, जैसे जैसे इंटरनेट आया या हाइपर मीडिया आया, क्योंकि इसके क्या होता है हाइपर मीडिया, हाइपर मीडिया वही Multimedia हो गया एक टाइप का। देखो ऑडियो वीडियो, पहले क्या होता था, टीचर पढ़ाता था, बच्चे सुनते थे, बट अब ऐसा नहीं है। इन्होंने डेफिनेशन जो थी ना लर्निंग की, टीचिंग की, उसको चेंज कर दिया। किसने? By the integration of technology. समझ आई? तो ये आपको लिखना है, क्योंकि इनके अंदर काबिलियत होती है कि आप video, audio, online streaming, graphic एक साथ दिखा सकते हो। क्या टीचर वीडियो दिखा सकता था अपने मुंह से? कैसे दिखाता, ठीक है, ऑडियो बस बोल सकता था, लेकिन ऑनलाइन स्ट्रीमिंग, ग्राफिक्स, ये इंटरेक्टिव कंटेंट दिखा सकता था? नहीं दिखा सकता था, है ना। वर्चुअल वर्ल्ड जो कि अपना क्या होता है, जिसको अपन वर्चुअल रियलिटी भी कहते हैं, यानी जो आपको दिखता नहीं है। आपने देखा होगा आजकल वीआर चला हुआ है, ठीक है, जिसमें क्या होता है ना, आपको ऐसे लगता है आपके आंखों पे ऊपर लगा दिया जाता है वो, और फिर आपको लगता है कि जैसे मैं रियली में जो है वो गाड़ी चला रहा हूँ। ये सिमुलेशंस होती हैं, जैसे आपने देखा होगा, ठीक है। अब देखो इन मॉडर्न ईरा में क्या हुआ, with modern technology we can make teaching learning more effective and efficient. यानी अपने इस वर्तमान युग में, ठीक है, अपन क्या कर सकते हैं, अपन क्या कर सकते हैं, अपन क्या कर सकते हैं कि जो टीचिंग लर्निंग है ना, इसको ज़्यादा प्रभावी और एफिशिएंट बना सकते हैं बाय द इंटीग्रेशन ऑफ या by the using by the use of technology. समझ आई? And you can also develop linguistic skills, जैसे अपनी लिंग्विस्टिक स्किल्स होती हैं इनको भी अपन डेवलप कर सकते हैं साइमल्टेनियसली, मतलब एक साथ, as per needs and capabilities of a learner, और लर्नर के हिसाब से भी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि टेक्नोलॉजी का इंटीग्रेशन हुआ तो सबको इक्वली जो है वो मतलब क्या बोलते हैं उसको अपन, इंडिविजुअलाइजेशन लर्निंग नहीं होगी, होगी, ठीक है। बच्चे की नीड्स के हिसाब से अपन जो है वो पर्सनलाइज कर सकते हैं कंटेंट को, अपनी इतने पास चॉइसेस हैं। तो ये अपना Multimedia, ठीक है, यहाँ पे स्पीकर, टावर, वीडियो, ये अपना वीडियो आ गया, ठीक है।
वीडियो रिकॉर्डर हो गया, ठीक है, साउंड्स आ गए, ठीक है, टेप्स आ गई, ये लैपटॉप्स, ये वो सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं, ठीक है। उसके बाद देखो setting of the multimedia classroom, यानी जो एक अपना Classroom होता है, Classroom होता है, क्या होता है, Classroom होता है, तो वहाँ पे क्या क्या चीज़ें होंगी Multimedia Classroom अगर है वो तो, तो पहली बात तो वहाँ पे पीसी होंगे, पर्सनल Computer होंगे कि नहीं होंगे, यस होंगे। डेस्कटॉप वही आ गया जो पुराना टाइप का होता था, टावर मॉडल, ठीक है। ऊपर आपके क्या लगा होता है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट, और यहाँ पे क्या होता है आपका सीपीयू लगा होता है ना, सिस्टम बॉक्स जिसको कहते हैं अपन। उसके बाद देखो सीडी डीवीडी प्लेयर होते हैं, यस होते हैं। अगर बच्चों को अपने को कुछ सीडी के अंदर दिखाना है, कोई डॉक्यूमेंट्री दिखानी है, समझ आई। एम्पलीफायर होता है, यस होता है, ठीक है, साउंड कनेक्ट करने के लिए, माइक कनेक्ट करने के लिए। ओवरहेड प्रोजेक्टर होता है, यस होता है। नेटवर्क वाईफाई चाहिए, यस, इंटरनेट यानी चाहिए। लाइट पेन होता है, ठीक है, जब अपन क्या करते हैं वाइट बोर्ड पे या फिर जो अपना इंटरेक्टिव बोर्ड होता है, ठीक है, जब उस पर अपन को कुछ दिखाना होता है ना, एक लाइट पेन होता है, ठीक है, उसकी लाइट पड़ती है जो कि कर्सर को मूव करता है, समझ आई। रिमोट हो गया, इंटरेक्टिव बोर्ड्स हो गए, कैमरा रिकॉर्डर हो गया, टेप रिकॉर्डर, माइक्स एटसेट्रा, ये अपने कहाँ पे होते हैं, कहाँ पे होते हैं। अगर ये सारी चीज़ें हैं नहीं, मतलब अगर हमारा Classroom Multimedia Classroom है ना, तो वहाँ पे अपने को ये सारी चीज़ें मिलेंगी, इनके बारे में आप लिख के आओगे, समझ आई, समझ आई। अब देखो कंपोनेंट क्या होते हैं Multimedia के, इनके बारे में अपन नीचे भी देखेंगे, ठीक है, एक्सप्लेन करेंगे। टेक्स्ट होते हैं, यस, अपन क्या क्या देख सकते हैं, text, graphics, yes, videos, yes, animations, ठीक है, और साउंड हो गया, photos, three D animations etcetera, और भी आप ऐड कर सकते हो, समझ आई। अब आ जाओ नीचे, अब आ जाओ नीचे। फ़ायदे क्या हैं इसके, क्या क्या फ़ायदे हैं Multimedia के इंटीग्रेशन के, ये यूज़ करेंगे अपन इसका, तो देखो इससे क्या होगा ना, क्या होगा ना, improve self learning of students. क्यों, देखो बच्चा खुद भी सीख सकता है। अब आपको ये लेक्चर डिलीवर हो रहा है due to, due to multimedia integration हो रहा है ना, तो आप इसे लगा लो, अगर ये Multimedia का फैसिलिटी नहीं होता तो क्या आप ये भी लेक्चर देख पाते, क्या आप ये लेक्चर देख पाते, नहीं देख पाते, ठीक है। तो इन द सिमिलर वे में बच्चे के पास फ्रीडम आ जाती है, जैसे वो चाहता है वो सीख सकता है, ठीक है। तो देखो जो Multimedia है ना, Multimedia वो वर्सेटैलिटी जो है वो प्रोवाइड करता है किसको, बच्चे को। वर्सेटाइल मतलब बहुत जो फ्लेक्सिबल बेस, बहुत सारे वर्सेटाइल यानी अनंत, बहुत सारे तरीके, जैसे मर्जी सीखना है सीख। एंड मीडियम यानी मीडियम मतलब जो रास्ते होते हैं, ठीक है, for learner to learn in different ways, यानी अलग अलग तरीके से वो सीख सकता है। अब देखो अपन क्या कहते हैं कि creativity development among students, yes, उनके अंदर जो क्रिएटिविटी है बढ़ती है। क्यों, बच्चा जो है ना वो अलग अलग एक्सपेरिमेंट करता है लैंग्वेज के साथ, ठीक है, समझ आई। जैसा अपन को बहुत सारे ऐप्स चले हुए हैं, ठीक है, तो अपन वहाँ पे ना अपना जो भी इंग्लिश है जैसे आपको आती है टूटी फूटी, आप उसका प्रैक्टिस कर सकते हो, एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, और एक टाइम के बाद आपको प्रोफिशिएंसी जो है वो हासिल हो जाएगी। ये देखो, provide best choices and intended with the learner needs and help learner to experiment with language, वही आ गया। इंटेंडेड मीन्स बच्चे की नीड्स के हिसाब से, जैसे बच्चे की नीड है वैसे बच्चा कर सकता है। अगर उसको सिर्फ प्रोनाउंसिएशन सीखनी है तो वो सीख सकता है, समझ आई।
वर्सेटैलिटी इन इंस्ट्रक्शन डिलीवरिंग, देखो टीचर के पास भी क्या है, टीचर के पास भी चॉइसेस मिल जाती हैं कि उसके पास भी बहुत सारी चॉइसेस हैं कि वो बहुत सारे तरीक़ों से जो अपना कंटेंट है, इंस्ट्रक्शन है, उसको डिलीवर कर सकता है। Allow teachers to use flexible mode to present their instructional instructions to student, यानी अपनी जो भी पढ़ाना चाहता है वो बहुत सारे तरीक़ों से, ठीक है, ऑडियो का ऑडियो टेप्स के थ्रू पढ़ा सकता है, ठीक है, वीडियोस के थ्रू पढ़ा सकता है, पढ़ा सकता है कि नहीं पढ़ा सकता है, ठीक है। तो ये आपको सारी लिखनी है। अब ड्रिल एंड प्रैक्टिस करने के लिए, ठीक है, बहुत सारे ऐप्स चले हुए हैं, ठीक है, जहाँ पे आप अपना जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हो इंग्लिश लैंग्वेज का, ठीक है, और जिससे क्या होगा, जो लर्नर होगा उसके अंदर इंग्लिश लैंग्वेज की प्रोफिशिएंसी जो है वो डेवलप हो जाएगी। समझ आई? कल्टीवेट स्टूडेंट्स लिसनिंग, स्पीकिंग, ये सारी स्किल्स तो डेवलप होती ही होती हैं, ठीक है। अब मोटिवेट करता है, यस करता है। जब बच्चे को वहाँ पे क्या दिखेगा, वीडियो दिखेंगी, तो बच्चा ज़्यादा इंगेज रहेगा, ज़्यादा अट्रैक्टिव होएगा। समझ आई? समझ आई? तो यस, तो ये आ गया हमारा motivate students to learn English. अब देखो इम्प्रूव करता है टीचिंग एफिशिएंसी, यस। एफिशिएंसी क्या होती है कि विदाउट वेस्टेज, मतलब वेस्ट नहीं करनी कोई चीज़। अब देखो क्या होता है कि जब अपने पास ना, जब अपने पास ना क्या होएगा, क्या होएगा, क्या होएगा, इंटरेक्टिव वाइट बोर्ड, क्या होएगा, इंटरेक्टिव वाइट बोर्ड है, तो इसका कितना बेनिफिट हो जाएगा, नो चाक की ज़रूरत कोई नहीं है, ठीक है, कोई गंदगी नहीं फैलेगी अंदर, ठीक है। और जो टीचर है उसको जो भी कंटेंट बनाता है उसको क्या करेगा, क्या करेगा, सेव भी कर सकता है। तो यानी अपना क्या हो रहा है, जो टीचिंग की एफिशिएंसी है ना वो बढ़ेगी। टीचर प्रॉपरली, अगर टीचर को जो है वो जैसे कुछ चीज़ें होती हैं स्किप हो जाती हैं, ठीक है, अगर टीचर पहले ब्लैक बोर्ड पे पढ़ाता था तो कुछ चीज़ें हो जाती थी स्किप, वो रह जाती हैं, लेकिन अब वो क्या कर रहा है, पीपीटी बना के ला रहा है। क्या ला रहा है, पीपीटी। तो पीपीटी में मेन मेन पॉइंट तो लिखे होंगे ना ऐसे करके, उसको कुछ स्किप होगा नहीं, तो एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। Enhance interaction between teacher and student, ठीक है, एंड होगा ये, ठीक है, बच्चे और टीचर के बीच में जो इंटरेक्शन होती है वो भी बढ़ेगी, यस बढ़ेगी, ठीक है, बच्चे की ज़्यादा एक्टिव पार्टिसिपेशन होगी, समझ आई, ज़्यादा एक्टिव पार्टिसिपेशन होगी बच्चों की। अब क्या आ जाएगा, offer opportunities for English teaching outside the classroom. अपन जो है ना Classroom के अंदर ही नहीं बल्कि Classroom के बाहर भी सीख सकते हैं due to the multimedia integration. देखो आप घर पे बैठे हो, टीचर आपका स्कूल बैठा है और एक बच्चा दूसरे घर है, तीसरा है, और आप जूम ऐप ऑन करो, क्या करो, जूम ऐप ऑन करो, यहीं से आपकी क्लास लग जाएगी। समझ आई? तो यानी offer opportunities for English teaching outside the classroom. अब देखो एक्सप्लोर करना, कल्चरल कॉम्पिटेंसीज डेवलपमेंट करना, एक्सप्लोर भी कर सकते हो आप। जब मैंने पढ़ाया था आपको लाइव मोचा, तो लाइव मोचा में क्या होता था, क्या होता था लाइव मोचा में कि आप जो है ना बहुत सारे जो नेटिव स्पीकर हुआ करते थे लैंग्वेज के, उनसे जो है वो इंटरेक्ट कर पाते थे, नई नई लैंग्वेज की खोज कर पाते थे, उनको सीख पाते थे, उनका एसेंट क्या है, उनका बोलने का तरीका क्या है, प्रोनाउंसिएशन कैसे करते हैं, तो ये सारी चीज़ें अपने एक्सप्लोर करते हैं। तो एक्सप्लोर कहाँ से कर रहे हैं अपन, अपन Multimedia का यूज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, कर रहे, समझ आई।
अपन बहुत सारे इंटरव्यूज़ देखते हैं, ठीक है, बहुत सारे इंटरव्यूज़ आते हैं या कोर्सेज चले हुए हैं इंग्लिश को सीखने के लिए, तो अपन कैसे एक्सप्लोर कर पा रहे हैं, Multimedia का यूज़ करके, ठीक है। कल्चरल कॉम्पिटेंसीज वही आ गया कि अपन दूसरे के कल्चर को भी समझ सकते हैं कि उसका बोलने का तरीका कैसा है, स्टाइल क्या है उनका, ठीक है, समझ आई। अब कंडक्टिव टीचिंग एनवायरनमेंट डेवलप करता है, तो ये इसके आगे एडवांटेजेस, ठीक है। अब इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं, तो अपने को सबसे पहले पता है क्या डिसएडवांटेजेस है। पहला तो भाई एक्सपेंसिव है, समझ आया, एक्सपेंसिव है, ठीक है। Computer अगर अपने को, अगर अपने को Multimedia अगर यूज़ करना है तो अपने को Computer चाहिए जो कि बहुत महंगा है, वाईफाई चाहिए, इंटरनेट चाहिए, समझ आई। अब डिजिटल लिटरेसी भी चाहिए उसको चलाने के लिए, ज्ञान भी तो होना चाहिए, चलाना भी तो आना चाहिए, समझ आई। तो ये भी एक डिसएडवांटेजेस है। Lack of communication between teacher and student, तो ये सच्ची बात है। जैसे अपन क्या होते हैं ना, जैसे अपन क्या होते हैं ना, कभी कभी जब अपन की कुछ सीखना चाहते हैं अपन, तो अपन ना टीचर से बात करना बंद कर देते हैं, अपने खुद ही पढ़ते रहते हैं, खुद ही पढ़ते रहते हैं, समझ आई, समझ आई। तो इससे क्या हो जाता है ना, थोड़ा कहीं ना कहीं लैक ऑफ कम्युनिकेशन हो जाता है किसमें, टीचर और स्टूडेंट के बीच में। मेंटेनेंस का खर्चा आता है जी आता है, टूट फूट गया तो बहुत ज़्यादा खर्चा आएगा, रिपेयर के लिए भी दिक्कत होती है अगर टूट गया तो या डैमेज हो गया। एप्लीकेबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी वही आ गया कि अपन अफोर्ड भी नहीं कर सकते, ठीक है, हर बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता, ठीक है। और ये कहीं कहीं पे एप्लीकेबल होता है, जैसे कहीं पे अगर लाइट फैसिलिटी नहीं है, नेटवर्क फैसिलिटी नहीं है, तो वहाँ पे अपन इसको यूज़ कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, तो एप्लीकेबिलिटी भी आ गया इसका। अब रिक्वायर इलेक्ट्रिसिटी चाहिए इसको चलाने के लिए, तो ये भी इसका डिसएडवांटेजेस आ गया। पाई पायरेसी हो सकती है, यानी आपका डेटा जो भी आपने स्टोर करके रखा है, जैसे स्कूल के अंदर समझ लो कि रिकॉर्ड रखे हैं बच्चों के, तो वो हो सकता है चोरी हो जाए, यानी उसका हैक हो जाए डेटा, ऐसा करके भी हो सकती है। साइबर क्राइम थ्रेट हो सकती है, डेटा लॉस भी हो सकता है, और लैक ऑफ स्पेशल स्किल्स, इन पे कोई फोकस नहीं किया जाता। समझ आई, समझ आई। अब देखो Computer as a Tutor, ये आपको लिखना है जो इंपॉर्टेंट है। Computer as a Tutor कैसे है, ट्यूटर मीन्स जो अपने को पढ़ाने में हेल्प कर रहा है, ठीक है। तो ग्रामर सिखाने में, लिसनिंग स्किल, प्रोनाउंसिएशन, रीडिंग, देखो बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं, जैसे काल का अपन ने क्या पढ़ाया था, computer assisted language learning program, तो ये जो है वो ऑफर करता है लर्नर को ए वैरायटी ऑफ प्रोविजंस, यानी बहुत सारी सुविधाएं, क्या करने के लिए, पढ़ाने के लिए, सीखने के लिए ग्रामर, जिसके अंदर अपन ने पढ़ा था drill and practice. Single skill पे भी हो सकता है या सिंगल टॉपिक पे भी हो सकता है या मल्टीपल या सेवरल टॉपिक्स के ऊपर भी हो सकता है अपना क्या, ड्रिल एंड प्रैक्टिस। समझ आई। अपन क्या करते हैं, अपन जो है वो बार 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 ऑडियो सुन सकते हैं, ठीक है, समझ आई। बार बार जो है वो क्विजेस दे सकते हैं, लैंग्वेज गेम्स हो गए, जैसे quiz program for test preparation and tracking the progress of, अपन ट्रैक भी कर सकते हैं कि कितना सीखा, समझ आई। आपका स्कोर जो है, जब आप कोई क्विज देते हो, क्या करते हो, कोई क्विज देते हो तो आपका वहाँ पे स्कोर आ जाता है, तो वो आपका ट्रैक भी हो रहा है कि आपका क्या प्रोग्रेस है अभी, समझ आई। तो ये ग्रामर भी जो है वो सीखने में हेल्प कर रहा है।
कौन? Computer, यानी Multimedia आप यहाँ पे लिख देना। उसके बाद लिसनिंग देखो, लिसनिंग स्किल भी डेवलप होती है जब अपन क्या करते हैं, ऑडियो डिवाइसेस यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑडियो जो अपना Multimedia जो है उसका उपयोग करेंगे, जैसे अपना ऑडियो टेप्स हो गया, पॉडकास्ट हो गए, रिकॉर्डेड साउंड्स, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं अपना जो क्या है लिसनिंग स्किल है उसको भी इम्प्रूव करेंगे। अपन सुनेंगे ध्यान से, अच्छा ऐसे स्ट्रेस होता है, ऐसे इंटोनेशन होता है, ऐसे जो है वो प्रोनाउंसिएशन किया जाता है इस वर्ड का, समझ आई। तो देखो multimedia offer variety of tools that helps learner to improve his or her linguistic skills and enhance their language listening skills, ठीक है। जैसे ये वाले टूल्स आ गए, enable learners to listen various programs on English language and thus promote listening skills of, यानी ये जो है ना, ये जो Multimedia है ना, ये क्या करता है, लर्नर को जो है वो यानी सुविधा देता है कि आप जो है वो बहुत सारे प्रोग्राम सुन सकते हो और अपनी जो लैंग्वेज स्किल्स हैं उनको इम्प्रूव कर सकते हो। समझ आई, समझ आई। प्रोनाउंसिएशन, प्रोनाउंसिएशन मीन्स प्रोनाउंस करना, ठीक है। जैसे कि साउंड अमेरिका कन्वर्सेशन एक जो है वो प्रोग्राम है, ठीक है, जिसके अंदर क्या होता है कि अपनी वॉइस आप रिकॉर्ड कर सकते हो और उसको बाद में सुन सकते हो, समझ आई। तो इससे भी आपका कहीं ना कहीं जो प्रोनाउंसिएशन है वो भी इम्प्रूव होगा। जैसे लाइव मोचा हो गया, मैंने बताया था बहुत सारी लैंग्वेजेस होती हैं, आप नेटिव स्पीकर के साथ वहाँ पे इंटरेक्ट कर सकते थे, ठीक है। फर्स्ट हैंड एसेस हो गया, द लॉस्ट सीक्रेट, इनके अंदर भी सेम फीचर्स होते हैं, ठीक है, कि आप यहाँ पे अपनी साउंड सुन सकते हो या दूसरों की साउंड जहाँ पर आप जो है वो रिकॉर्ड करोगे बोल के, ठीक है, फिर वो कंपेयर करेगा कि आपकी एक्यूरेसी कितनी है और आपको रिजल्ट बता देगा, समझ आई। तो इससे आपका भी क्या होगा, स्किल जो है वो आपका स्पीकिंग स्किल या फिर आपका लिंग्विस्टिक स्किल्स जो है उसका विकास होगा, समझ आई। अब देखो रीडिंग स्किल, तो बहुत सारे ऐप्स होते हैं जिससे अपना जो है वो आप रीड करने का भी स्किल जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है variety of programs that are design for E S L means जिनका इंग्लिश जो है वो एज ए सेकेंड लैंग्वेज है, समझ आई। और उनके लिए ट्यूटोरियल डिज़ाइन भी किए जाते हैं, समझ आई। जैसे यहाँ पे एक है मेरे कैडर है, ठीक है, रीडिंग क्रिटिकली है, और गेम्स भी हैं जैसे हैंग वर्ड है, ठीक है, जो कि असिस्ट करते हैं लर्नर को कहाँ पे कहाँ पे उसकी रीडिंग स्किल को इम्प्रूव करने में। तो ये कहीं ना कहीं कहाँ से मिल रही है हमारी सारी चीज़ें, ये अपने को ये मिल रही है Multimedia का उपयोग करके, समझ आई। बस वही लिखना है आपको। अब देखो टेक्स्ट को रिकंस्ट्रक्शन करने के लिए कुछ ऐप्स हैं, जैसे गैप मास्टर हो गया, सुपर क्लोज हो गया, टेक्स्ट टेंगल हो गया। तो ये क्या करते हैं ना, बच्चे को अलाउ करते हैं कि तुम जो है वो मैनिपुलेशन कर सकते हो, किसकी, लेटर्स, वर्ड्स, सेंटेंसेस, पैराग्राफ, समझ आई, तुम आगे पीछे लिख सकते हो। फिर उससे क्या होगा, आप जो है वो ट्राई करोगे कि मैं देखूंगा, फिर बाद में वो आपकी एक्यूरेसी बताता है कि आपने कितना एक्यूरेट जो है वो सेंटेंसेस फ्रेम करे, समझ आई, समझ आई, यानी प्रॉपर ऑर्डर में। उसके बाद ग्रामेटिकली, ठीक है, एंड मीनिंगफुली। उसके बाद देखो वोकैब, तो वोकैब के लिए बहुत सारे ऐप जैसे इंग्लिश वोकैब आ गया और एक गेम आ गई जिसका नाम है हैंगमैन, इससे अपने को नए नए शब्द जो है वो सीखने को मिलते हैं, ठीक है। ये आ गया। अब देखो यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे computer as a tool, tool तो Computer के अंदर कुछ टूल होते हैं, जैसे वर्ड प्रोसेसिंग हो गया, एम एस वर्ड हो गया, पीपीटी यानी पावर पॉइंट हो गया, ग्रामर चेक हो गया और इंटरनेट। समझ आई। अब देखो एम एस वर्ड किसी ने अगर चलाया होगा, किसी ने अगर चलाया होगा, अगर मैं ये आपको कंटेंट दे पा रहा हूँ इतना अट्रैक्टिव और इतना प्रॉपर वे में, तो ये किसकी वजह से दे पा रहा हूँ, एम एस वर्ड की वजह से दे पा रहा हूँ ना। समझ आई अब आपको। तो एम एस वर्ड जो है, एम एस वर्ड जो है वो क्या है, एक टूल है। समझ आई, समझ आई, जो कि इनेबल कौन कर रहा है अपने को यूज़ करने में, Computer यानी Multimedia, ठीक है, बोल सकते हैं ना अपन, बोल सकते हैं ना अपन, ठीक है। वर्ड प्रोसेसिंग क्या है, अपना एक Multimedia ही तो है। समझ आई। अपन इसमें क्या कर सकते हैं, अपन इसमें टेक्स्ट डाल सकते हैं, फोटोग्राफ्स डाल सकते हैं, इमेजेस डाल सकते हैं, डाल सकते कि नहीं डाल सकते, ठीक है। आपको दिखाया मैंने इमेजेस, ये देखो ये इमेज मैंने डाला हुआ है, तो किससे डाला हुआ है, एम एस वर्ड से डाला हुआ है। समझ आई। तो इससे क्या होता है कि जो टीचर होता है ना वो अपना कंटेंट जो है उसको अच्छे तरीके से डिज़ाइन कर सकता है, बस इतना याद रखना। देखो enable teacher and learner to design their content and allow them to make their content subject matter more attractive and visual experiences, यानी अपन उसमें पिक्चर डाल सकते हैं। समझ आई, समझ आई, शाबाश। अब देखो tools like M S Word provide जो है वो teachers and learners with numerous features that can be use to make content more attractive and colourful. ये वही आ गया कि बहुत सारे हमें ये क्या देता है, क्या देता है, सुविधाएं देता है, या हमें प्रोवाइड होगा ये, ठीक है, P R O V I D E, यानी टीचर और लर्नर को बहुत सारे जो है वो फीचर्स प्रोवाइड करता है एम एस वर्ड, जिससे वो अपना जो भी कंटेंट है उसको अट्रैक्टिव और कलरफुल बना सकते हैं। जैसे ये देखो प्रॉपर हाईलाइटेड फॉन्ट कलर, समझ आई, अंडरलाइन किया हुआ है। अब this enable the teacher to construct, edit, modify their instruction, समझ आई। ये टीचर को भी जो है वो क्या कर रहा है, इनेबल, यानी उसको भी जो है वो सुविधा प्रदान कर रहा है कि तुम अपना मटेरियल बना सकते हो, उसको एडिट कर सकते हो, अगर चेंज करना है मॉडिफाई कर सकते हो देयर इंस्ट्रक्शन, समझ आई, जो भी उसने पढ़ाना है। अब पीपीटी वही आ गया एम एस पावर पॉइंट, इसके अंदर अपन पावर पॉइंट के अंदर इसका एक फ़ायदा ये है कि अपना यहाँ पे ना, यहाँ पे ना वीडियोस भी डाल सकते हो, ठीक है, टेक्स्ट के साथ साथ, और समटाइम्स ऑडियो भी डाल सकते हो, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, टीचर जो है ये ए वी का भी काम करेगा, करेगा कि नहीं करेगा। उसके साथ साथ जब वीडियोस डाल दोगे आप, ठीक है, वहाँ पे कन्वर्सेशन टॉक आ जाएगा समथिंग, ठीक है, तो उससे भी बच्चा जो है वो अच्छे तरीके से सीखेगा, समझ आई, और बच्चा भी जो है वो इंगेज रहेगा, ठीक है, और अटेंटिव रहेगा जब वो वीडियोस देखेगा। उसके बाद देखो ग्रामर चेक कुछ ऐप होते हैं जो कि आपकी, आपकी ग्रामर की एक्यूरेसी को चेक करते हैं। जैसे यहाँ पे ग्रामरली हो गया और यहाँ पे ग्रामाटिक हो गया, ठीक है। ये कुछ ऐप्स के नाम है या कुछ सॉफ्टवेयर के नाम है जो कि आपको प्रोविजंस या फिर आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं कि जिससे आप जो है वो अपनी जो एप्लीकेबिलिटी है या एप्लीकेंट है, एक्यूरेसी है किसकी, ग्रामर की, उसको आप चेक कर सकते हो। समझ आई, समझ आई। तो वही आ गया कि आप जो ऑर्गेनाइजेशन करी हुई है आपने सेंटेंसेस की, ठीक है, किसकी सेंटेंसेस का जो लॉजिकल ऑर्डर है, यानी सेंटेंसेस ग्रामेटिकली करेक्ट है या नहीं है, तो इसे आप वो प्रैक्टिस कर सकते हो।
अब इंटरनेट आ गया तो इंटरनेट तो बहुत सारी चीज़ें हमें देता है, समझ आई। नए ideas, concept, subject matter and help learn to learn as per their need, समझ आई। कुछ भी सर्च कर सकते हो। तो ये अपना आप सारा लिख दोगे। और यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है that is the multimedia tools. क्या आ जाएगा ये? Tools, T W O L S, समझ आई। अब देखो यहाँ पे वीडियोस आ गया, तो वीडियोस आपको क्या क्या देखने को मिलता है वीडियोस के अंदर। सर सर सबसे पहले तो अपन ना वहाँ पे कन्वर्सेशन जो टॉक्स होती हैं वो देख सकते हैं और डॉक्यूमेंट्रीज देख सकते हैं। और जैसा जैसा उनका बोलने का तरीका होगा, जैसे जैसे वो बॉडी लैंग्वेज यूज़ कर रहे होंगे, अपन भी वही सीख सकते हैं। सीख सकते कि नहीं सीख सकते? एज what they सी, यानी जैसा बच्चा देखते हैं वैसे ही वो सीख लेते हैं वहाँ से। ऑडियो से अपन क्या कर सकते हैं, जैसे रिकॉर्ड, ऑडियो रिकॉर्डिंग होगी, पॉडकास्ट होगी, ऑडियो बुक्स होगी, ये लर्नर को हेल्प करते हैं to improve their pronunciation, intonation, stress and listening skills. Intonation वही होता है राइज एंड फॉल। जैसे अपन क्या करते हैं, कभी कभी ज़्यादा वो ज़ोर से बोलते हैं, फिर कम बोलते हैं ज़ोर से, स्ट्रेस हो गया किसी पर्टिकुलर वर्ड पे ज़्यादा जोर देना, ठीक है। उसके बाद देखो इंटरेक्टिव बोर्ड्स, जैसे मैंने अभी बोला इंटरेक्टिव बोर्ड्स, तो इंटरेक्टिव पे मैंने ज़्यादा फोकस करा तो दैट इज़ स्ट्रेस। तो ये क्या करता है, ये इस पे तो बहुत सारी चीज़ें अपने को देखने को मिल जाती हैं, ठीक है, ऑडियो वीडियो इमेजेस, ठीक है, हर एक चीज़ ये आ जाएगा अपना। और ऑनलाइन सोर्सेस, तो ऑनलाइन सोर्सेस जो है वो लैंग्वेज लर्निंग ऐप्स हो गए, गेम्स, वेबसाइट्स, क्विजेस, आर्टिकल, कुछ भी सर्च कर सकते हो आप, समझ आई। और ये वास्ट एरे ऑफ चॉइसेस जो है वो लर्नर को प्रोवाइड करते हैं, यानी बहुत सारा, बहुत सारा एक समुंदर प्रोवाइड करते हैं, ओशन ऑफ नॉलेज, कि तुम्हें जो अच्छा लगता है पढ़ो, ठीक है। और इससे क्या होगा, जो उसकी लर्निंग इंग्लिश करने की जो मतलब इंग्लिश जो स्किल्स हैं वो भी डेवलप होंगी कहीं ना कहीं जब ज़्यादा सीखेगा तो। अब विजुअल एड्स आ जाएगा, विजुअल एड्स अपने को मिलता है, इमेजेस, इन्फोग्राफ्स, डायग्राम्स कहाँ से मिलती हैं, अपन अपन Multimedia का यूज़ करके देख सकते हैं, समझ आया। और उसके बाद डिजिटल स्टोरी टेलिंग, यहाँ पे क्या होता है कि आप बच्चे को क्या बोलते हो, बच्चे को बोल सकते हो कि तुम क्या करो, अपना एक जो है वो Multimedia प्रेजेंटेशन बनाओ, उसमें वीडियोस डालो, ठीक है, डिजिटल स्टोरीज क्रिएट करो, जिससे बच्चे का भी जो है वो, जिसके बच्चे का भी जो है वो लिंग्विस्टिक स्किल्स का विकास होगा, समझ आई, ठीक है। और याद रखना कौन सी भाषा का उपयोग करना है, इंग्लिश का, क्योंकि अपन इंग्लिश के रेफरेंस में बात कर रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद देखो वर्चुअल रियलिटी, ठीक है, वर्चुअल रियलिटी क्या होती है कि अपन ना बच्चे को ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं जो वर्चुअल होता है, रियल तो नहीं होता, लेकिन लगता है रियल की तरह, समझ आई। बच्चा वहाँ पे क्या करता है, डिजिटली जो चीज़ें होती हैं, करेक्टर होते हैं ना, उनसे बात करता है, ठीक है, उनसे जो है वो इंटरेक्ट करता है। फिर बाद में जो है उसके अंदर क्या हो जाएगा, इस चीज़ का फ़ायदा ये होता है कि जब वो रियल लाइफ के अंदर जाता है ना तो उसको लगता है कि मैं जैसे वहाँ पे बात कर रहा था वो बाहर आके भी वैसी बात करेगा। तो इसका फ़ायदा क्या होएगा कि उसकी जो लिंग्विस्टिक स्किल्स हैं वो विकास होगा, समझ आई, कि उसको एक वर्चुअली इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं अपन, क्या कर रहे हैं, डिजिटल इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि रियल वर्ल्ड की तरह लगता है। वर्ल्ड नहीं होगा ये वर्ल्ड होगा, ठीक है, W O R L D होगा ये, समझ आई? Where they can practice language skills, interact with digital world, समझ आई? तो दैट्स इट, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है यहाँ पे, ठीक है। और ये अच्छे से कर लेना, इसमें इतना कुछ था नहीं, ठीक है। एंड डिले हो गया बहुत ज़्यादा, ठीक है, कोई बात नहीं, अगर आपको देखना होगा तो अच्छे से देख लेना एक बार, ठीक है। और आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा, ठीक है। So and all the best for your tomorrow exam. और बाकी मिलते हैं, ठीक है, आगे वाले जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उनके लेक्चर जल्दी लेके आएंगे हम, ठीक है। और वैसा आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, ठीक है, ताकि वीडियो आपके तक आसानी से पहुंच जाएगी, ठीक है। और सबसे पहले जब भी आपको कोई टॉपिक देखना है, ठीक है, तो उससे पहले आप पी वाई क्यू देख लो, ठीक है। कंसोलिडेटेड पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, ठीक है। वन वीडियो के अंदर आपको थ्री, थ्री टू फोर पेपर्स जो है लास्ट पी वाई क्यू में देखने को मिल जाएंगे, तो उनको देख लेना अच्छे से, ठीक है। उससे क्या हो जाएगा, आपको एक बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। So bye bye and have a good day.